दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताऊँगा जिनको सुन के आपका हक्का बक्का भौचक्का निकल जाएगा। आज मैं आपको बताऊँगा Kailash mandir से जुड़े ऐसे रहस्य के बारे में जो शायद ही आपको या किसी को भी पता होगा। ये सारी जानकारी मैंने बहुत रिसर्च के बाद पता चली है मुझे। दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल फैक्ट बॉय एनसी में। तो चलिए, जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है उसके बारे में बात करते हैं। Kailash mandir एक ऐसी जगह है जब भगवान शिव को पूजा जाता है और वो पूरा का पूरा एक मंदिर एक पत्थर से बना है। सिर्फ एक पत्थर पे नक्काशी करके, इतना करके और ये बनाया गया है Kailash mandir. और ये नीचे से खोखला है और इस मंदिर के नीचे जो गुफाएँ जाती हैं वो माना जाता है कि उसके नीचे एक हाईटेक alien सिटी है। एंशिएंट एस्ट्रोनॉट थियरिस्ट ऐसा मानते हैं कि कैलाश के मंदिर के गुफा के नीचे के aliens की कोई सिटी है। यार मुझे तो ऐसा लगता है कि नीचे एक ड्रोन भेज के देखना चाहिए, कुछ ऐसा है भी या ये सिर्फ एक अफवाह है। और जिन गुफाओं की मैं बात कर रहा हूँ वहाँ पर लोगों का जाना सख्त मना है और वहाँ पर ताले भी लगाए गए हैं। शायद हो सकता है कि alien धरती पे आए हों। ये मंदिर चार लाख टन के एक लौते पत्थर से बना है और वो भी सिर्फ अठारह सालों में। वाह, चार लाख टन के पत्थर से सिर्फ अठारह सालों में मंदिर, ये तो आज के समय में भी बहुत करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, तो उतने पुराने समय में कैसे करा होगा सोचिए। कहते हैं कि ये मंदिर उस पूरे पत्थर को काट के बनाया गया है, लेकिन वहाँ इस बात का कोई सबूत दिखता ही नहीं है। वहाँ मंदिर के पास कोई कटा हुआ पत्थर का टुकड़ा नजर ही नहीं आता है और ना ही उसके निशान देखे जाते। हमारे पुराणों में एक डिवाइस को मेंशन किया गया है जिसको ब्रह्मास्त्र कहते हैं, जिसमें पत्थर को हवा बनाने की क्षमता होती है। इंस्टेंट एस्ट्रोनॉट थियरिस्ट मानते हैं कि इस मंदिर का निर्माण aliens ने किया था और वो ये भी मानते हैं कि उस टाइम में ऐसी कोई टेक्नोलॉजी थी नहीं जिससे पत्थर को हवा बनाया जा सके। ये aliens का ही काम हो सकता है। और लोग मानते हैं कि Kailash mandir ऊपर से नीचे तक बनाया गया है, लेकिन ये नहीं, Kailash mandir नीचे से ऊपर तक बनाया गया है, तभी वो नीचे से उसमें नीचे सुरंगें बनाई गई हैं जिससे वो लेज़र यानी कि ब्रह्मास्त्र जैसे कि alien की टेक्नोलॉजी होती थी वो उससे मार के कुछ मतलब बनाते थे। जिस डिवाइस ब्रह्मास्त्र का उल्लेख हमारे वेदों में किया गया है, एंशिएंट एस्ट्रोनॉट थियरिस्ट मानते हैं कि वैसे ही कुछ डिवाइस को जरिए वो मंदिर को पत्थर से काट के बनाया गया है और आज भी उन मंदिर के नीचे उन aliens का बेस है। अब बात करते हैं इस मंदिर के निर्माण की और उसके समय की। अगर 18 साल में इतना बड़ा मंदिर बनाना है लोगों को तो दिन के 12 घंटे बिना रुके काम करना होगा, तभी वो एक दिन में पाँच टन रॉक को हटा पाएँगे। लेकिन एंशिएंट एस्ट्रोनॉट थियरिस्ट मानते हैं कि इस मंदिर का निर्माण अंदर बसे aliens ने किया है, क्योंकि जिस टाइम पे इस मंदिर का निर्माण हुआ उस टाइम पे इंसान थे नहीं और इतनी मॉडर्न टेक्नोलॉजी हमारे पास आज भी नहीं है, तो ये aliens का ही काम हो सकता है। तो दोस्तों, अब मैं आपको एक एक ऐसी स्टोरी बताऊँगा जो सच्ची घटना पे बेस है और बहुत ज़्यादा शॉकिंग है। तो ध्यान से सुनना। Mdm h p Blavatsky कुछ लोगों के साथ जब कैलाश की गुफाओं में गई तो उन्होंने उन गुफाओं के अंदर कुछ बहुत ज़्यादा अजीब सा देखा। उन्होंने देखा कि पाँच aliens जैसे दिखने वाले लोग चेयर्स पर बैठे हैं। उनमें से एक बीच में है और उसकी चेयर सबसे ऊँची है, बल्कि बाकी चारों की नीची और इक्वल है। और उनने देखा कि वो aliens के अजीब से सिंहासन पर बैठे थे। वो एक अजीब सी बैटरी या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सोर्स की वजह से हवा में उड़ रहा था और उनमें से जो उनके बीच में जो उनका कैप्टन या फिर कोई सरदार था, वो बन मतलब जैसे लाइट की तरह वो कभी इनविजिबल, कभी ट्रांसपेरेंट, कभी ट्रांसल्यूसेंट होता जा रहा था। जैसे कि वो कभी स्पेस में तो कभी उस चेयर पे ट्रेवल कर रहा है, ट्यूबलाइट की तरह स्पेस में और धरती में ट्रैवल कर रहा है बीच में। उन्हें लगा कि ये सब aliens कर रहे हैं और इस बात की पुष्टि एंशिएंट एस्ट्रोनॉट थ्योरिस्ट ने भी की है कि ऐसा हो सकता है और उसके ऊपर इन्होंने एक किताब भी लिखी थी जिसको पढ़ के मैंने आपको ये सब जानकारी दी है। तो दोस्तों ये तो हो गया Kailash mandir का रहस्य। अगली वीडियो में आपको मैं आपको कैलाश पर्वत के बारे में बताऊंगा, तो बने रहिए आपके अपने चैनल फैक्ट बॉयंसी के साथ। कैलाश पर्वत का वो रहस्य जिसमें aliens और इंसान का कोई कोई मेल हो सकता है, ये एक तरीके से हम उसको आमना सामना भी कह सकते हैं। इंसिडेंट एस्ट्रोनॉट थियरिस्ट कहते हैं कि कैलाश पर्वत पर भी अड्डा है aliens का, जिसकी पुष्टि मैं आपके साथ अगले वीडियो में करूंगा। आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए ताकि ये कीमती ज्ञान आपके दोस्तों या फिर आप किसी को भी पहुंच सके और उसका आईक्यू लेवल बढ़े और उसको भी पता चले कि क्या रहस्य है मंदिर का। क्या दुनिया में aliens थे, हैं तो वो कहाँ चले गए और वो कहाँ रहते थे? इसको जानने की कोशिश हम और एंशिएंट एस्ट्रोनॉट थ्योरिस्ट करते रहेंगे। मेरा काम है आप तक ये एंशिएंट एस्ट्रोनॉट थ्योरिस्ट की जानकारी पहुंचाना, जो कि बहुत ज़रूरी है आपके लिए। पता चल सके कि हमारे से पहले क्या aliens थे, उनका रास्ता थे तो कहाँ थे, वो क्यों छिप के बैठे हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि aliens हमारी दुनिया से संपर्क करने की कोशिश कर रहे हो या फिर वो हमें जानना चाहते हो। कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि एस एन यानी कि श्रीनिवास रामानुजन और एल्बर्ट आइंस्टाइन को जो इतने इंटेलिजेंट पर्सन्स थे इस पूरी दुनिया के, उनको aliens सपने में आके ज्ञान देते थे। तो दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं आप अपनी अगली वीडियो में। Bye bye.